एक गांव में बालू और कीर्ति नाम के गरीब भाई बहन रहते थे। उनके माता पिता नहीं थे, इसलिए उन दोनों के पास रहने के लिए छत भी नहीं थी। वो घर घर जाकर भीख मांगते और पेड़ के तले सो जाया करते। पर बाकी बच्चों की तरह उन दोनों को भी हमेशा लगता था कि वे दोनों भी खेले, मजे करें।
दीदी, हम भी तो इंसान ही है ना। जब हम किसी और इंसान के पास जाकर उन्हें माता पिता का वास्ता देकर भीख मांगते हैं तो तुमने देखा ना वो हमें कैसी नजरों से देखते हैं। जैसे वो देखते हैं ना दीदी, मुझे लगता है कि हमें इस तरह भीख मांगकर जीने की क्या जरूरत है।
तो बालू, तुझे क्या लगता है, क्या मुझे भीख मांगना अच्छा लगता होगा? पर बालू, हमारे पास और कोई रास्ता भी तो नहीं। तुझे याद है ना, हमने कितनों के पास काम नहीं पूछा। हम किसी पागल कुत्तों की तरह उनके पीछे लगे, पर क्या किसी ने हमें काम दिया?
हाँ दीदी, हमने कईयों से जाकर पूछा कि जैसा भी काम हो दे दीजिए, हम करेंगे, पर किसी ने हमें काम नहीं दिया। और जब हताश होकर हम अब भीख मांगने लगे हैं तो कहते हैं कि कोई काम क्यों नहीं कर लेते।
चल रहने देना बालू, ये सब तो अपने साथ होना ही है। अपने गांव में मैजिक शो होने वाला है, मुझे मैजिक शो किसी भी हाल में देखना है।
मुझे भी देखना है, पर दीदी हम कैसे देख सकते हैं? हमें अंदर जाने देना तो दूर, गेट के पास भी खड़े होने नहीं देते।
हमारे पास एक दिन है ना बालू, देखते हैं क्या होगा। फिर उस दिन उन दोनों को जो खाना मिला उसे खाकर उन दोनों ने रात काटी। अगली सुबह वे दोनों जहाँ पर मैजिक शो हो रहा था उस जगह पहुँचे। मैजिक शो के लिए जा रहे लोगों के बीच ये दोनों भी जाने की कोशिश कर रहे थे, पर सिक्योरिटी गार्ड ने उन्हें रोक दिया।
भैया जाने दो ना भैया, सिर्फ एक बार भैया, भैया प्लीज भैया एक बार जाने दो ना, तुम्हारे हाथ जोड़ता हूँ, पैर पड़ता हूँ भैया।
सिक्योरिटी गार्ड ने उन्हें जाने नहीं दिया।
देखो बच्चों, तुम्हारे विनती करने पर तुम पर दया खाकर अगर मैंने तुम्हें अंदर भेजा भी और अंदर किसी ने तुम्हें देख लिया तो मुझे काम से निकाल देंगे, तो भला मैं अपने घर परिवार की कैसे परवरिश कर पाऊंगा। पर तुम्हें इस तरह रोक कर भी मुझे बुरा ही लग रहा है, पर बच्चों मेरे पास और कोई रास्ता नहीं है।
सिक्योरिटी गार्ड ने उन दोनों को वहां से जाने के लिए कहा। ये सब मैजिशियन ने देख लिया। बालू और कीर्ति वहां से दूर जाकर एक बड़े से पत्थर पर बैठकर जितना उन्हें दिख रहा था वो मैजिक शो देख रहे थे। शो खत्म होने के बाद मैजिशियन बच्चों से मिलने बाहर आया।
बच्चों, मैं सुबह से देख रहा हूँ तुम अंदर आने के लिए आतुर हो रहे थे।
अंकल, हम अनाथ बच्चे हैं, गांव में कोई हमें काम नहीं देता ना, इसलिए भीख मांगकर अपना गुजारा करते हैं। हमें मैजिक शो बहुत अच्छा लगता है। सिक्योरिटी गार्ड ने हमें अंदर जाने नहीं दिया।
अच्छा, तुमने कहा ना कि तुम्हें मैजिक करना पसंद है, तो तुम दोनों मेरे साथ चलो। आज के बाद तुम्हें भीख मांगने की कोई जरूरत नहीं। मैं तुम दोनों को अपने बच्चों की तरह रखूंगा और तुम्हें मैजिक ट्रिक्स सिखाऊंगा। तुम दोनों मेरे साथ मैजिक शो पर उपस्थित हो सकते हो।
अंकल, आज तक हमने कईयों के पास काम देने के लिए उनसे विनती की और आप हो कि बिना मांगे ही काम देना चाहते हो।
तुम दोनों अभी बहुत छोटे हो। इतनी कम उम्र में तुम दोनों का स्कूल न जाना, जीने के लिए दर दर भटकना, मुझसे ये देखा नहीं जाता।
मैजिशियन की बात सुनकर कीर्ति और बालू मैजिशियन के घर चले गए और हर रोज उससे मैजिक के ट्रिक्स सीखने लगे। यूं कुछ ही दिनों में उन दोनों ने मैजिक करना सीख लिया।
तुम दोनों मैजिक करना सीख गए हो, अब मेरे बिना ही तुम दोनों कल स्टेज पर जाओगे और मैजिक शो करोगे।
वो रात बीत गई। अगले दिन कीर्ति और बालू मैजिक दिखाने के लिए स्टेज पर गए। उन दोनों ने अपने मैजिक ट्रिक से ठीक मैजिशियन की तरह प्रेक्षकों का बहुत मनोरंजन किया। ये देख मैजिशियन भी बहुत खुश हुआ। मैजिक शो खत्म होने के बाद मैजिशियन ने बच्चों के पास आकर कहा,
बच्चों, सच कहूँ, मैं खुद को किस्मत वाला समझता हूँ कि मुझे तुम दोनों मिले। आज के बाद हम तीनों मिलकर ही काम करेंगे।
सर, अगर आप हमारी तारीफ कर रहे हैं तो सच में हमने बहुत अच्छा किया होगा। हमें खुशी है। आपके मुंह से तारीफ सुनकर सच में बहुत अच्छा लग रहा है। आपको हमारा मैजिक अच्छा लगा और प्रेक्षकों को भी। उनकी तालियों की गूंज अब तक मेरे कानों में बज रही है। सर, आज आपकी वजह से ही जहां हम अपनी जिंदगी में इन लोगों के तालियों के हकदार थे, वहीं हमने आज तक इन्हीं लोगों के हाथों से भीख लिया। सर, मेरी समझ में नहीं आता कि हम ऐसा क्या करें कि आपका ये एहसान चुका पाए।
बच्चों, इसमें मेरा किया हुआ कुछ नहीं है। तुम दोनों सच में बहुत ही टैलेंटेड हो और इसी वजह से तुम दोनों ने मैजिक ट्रिक्स बहुत अच्छे से सीख लिया, वरना ये मुमकिन नहीं था। आज से ही तुम दोनों एक काम करोगे। आज के बाद हर हफ्ते तुम एक या दो मैजिक शो करोगे, वो भी मेरे साथ, और बाकी दिनों में तुम दोनों स्कूल जाकर खूब पढ़ाई करोगे।
शनिवार और रविवार के दिन वे दोनों मैजिशियन के साथ मैजिक शो करते और बाकी पूरे दिन वे दोनों स्कूल जाने लगे। उस मैजिशियन ने इन दोनों की जिंदगी में जैसे कोई जादू किया और उनकी जिंदगी ही बदल गई। इस बात को सोचकर कीर्ति और बालू हमेशा उनका मन ही मन आभार मानते। डायपर बालू और कीर्ति ने ये सीख लिया था कि मछलियों को जाल में कैसे फंसाते हैं। एक दिन सिर्फ वे दोनों ही मछली पकड़ने के लिए नदी पर गए। तभी एक विशाल राक्षस जैसी मछली उन दोनों की ओर आ रही थी। बालू और कीर्ति की नजर जैसे ही उस पर पड़ी, वे दोनों बहुत डर गए। तो क्या बालू और कीर्ति उस राक्षस जैसी मछली से बच पाए या उस मछली का आहार बन गए? हम इस कहानी में ये देखेंगे।
एक गांव में कीर्ति और बालू नाम के भाई बहन रहते थे। हाल ही में उन्होंने अपने माता पिता को खोया था, इसी वजह से वे दोनों इन दिनों बहुत दुखी रहते थे। तभी राजा नाम का एक आदमी उनके घर पर आया और अपने साथ लाया हुआ खाना उन्हें देते हुए कहा,
बच्चों, ना जाने तुम दोनों ने कब खाया होगा, ये खा लेना। मैं और तुम्हारे पिताजी बहुत अच्छे दोस्त थे, हम दोनों साथ में ही मछली पकड़ने जाया करते थे, पर अब वो इस दुनिया में नहीं रहा। उसे खोकर सिर्फ तुम दोनों ही नहीं बल्कि मैं भी अकेला हो गया हूँ। बच्चों, तुम्हारे पिताजी के बिना मुझे अकेले ही यूं मछली पकड़ने जाने में बहुत दुख हो रहा है। खैर, मेरी बात छोड़ो, तुम दोनों कैसे रह रहे हो?
माँ बाबूजी के बिना भी क्या कोई जिंदगी होती है? हमें भी नहीं जीना।
ऐसी बात नहीं करते बालू, ऐसे कई लोग हैं जो अपने माँ बाबूजी के बिना ही अपनी जिंदगी में बहुत आगे बढ़े हैं। उन्हें देखकर सीखो, पर यूं रोते रहने से कुछ नहीं होने वाला।
चाचा जी, पर हम दोनों कर क्या सकते हैं? क्या हम दोनों से कुछ हो पाएगा?
कोई भी चीज किसी को भी जन्म से नहीं आती, हमें उसे सीखना होता है। कल से ही तुम दोनों मेरे साथ मछली पकड़ने के लिए चलो, मैं तुम्हें सिखाऊंगा। मछली बेचकर तुम पैसे कमाओ।
अगली सुबह ही बालू और कीर्ति राजा के साथ मछली पकड़ने नदी पर गए। राजा ने उन दोनों को बहुत अच्छे से मछली पकड़ना सिखाया।
बच्चों, पिछले कुछ दिनों से तुम दोनों मेरे साथ मछली पकड़ने चल रहे हो ना? आज तुम दोनों अपने आप ही चले जाना, तो तुम्हें समझ में आएगा कि तुम अकेले में मछली पकड़ सकते हो या नहीं।
राजा की बात मानकर उस दिन कीर्ति और बालू उसके बिना ही मछली पकड़ने के लिए नदी पर चले गए। यूं कुछ देर उन दोनों ने मछलियां पकड़ी और राजा वहां पर पहुंचा।
जाल बिछाना, उसे बांधना, ये सब तो ठीक है, पर मछली पकड़ में आती नहीं है। हम सुबह से जाल बिछा रहे हैं तो केवल इतनी ही मछली पकड़ पाए हैं।
हाँ बच्चों, ये तुम्हारे शुरुआती दिन है ना, ऐसे ही होगा। जैसे जैसे दिन बीतते जाएंगे तुम दोनों की जाल में मछलियाँ फंसने लगेगी। जाल को कैसे बिछाना है, कहाँ बिछाना है, किस और मछलियाँ ज्यादा पकड़ में आएगी, ये सारी चीजें तुम धीरे धीरे सीख जाओगे।
फिर उनकी बात मानकर अगले दिन से कीर्ति और बालू उसके बिना ही मछली पकड़ने जाने लगे। जो थोड़ी बहुत मछलियां उनकी जाल में फंसती, बस उन्हीं को बेचकर पैसे कमाकर अपना गुजारा कर रहे थे। हमेशा की तरह राजा मछली पकड़ने नदी पर पहुंचा तो उसने एक बड़ी राक्षस मछली को उसकी ओर आते देखा। राजा तुरंत अपनी नाव के सहारे किनारे पर पहुंचा और सभी गांव वालों को उस राक्षस मछली के बारे में बताया। तब गांव वालों ने पूरे गांव में ये ऐलान करा दिया कि नदी में एक राक्षस मछली है और कोई भी मछली पकड़ने के लिए उस ओर ना जाए।
पर गांव के ज्यादातर लोगों को हर दिन मछली खाने की आदत सी थी। वे सभी मछली खाने के लिए बहुत तरस रहे थे, पर उस राक्षस मछली से डरकर कोई भी नदी के किनारे नहीं जा रहा था। एक दिन diaper balu ने अपनी दीदी कीर्ति से कहा,
दीदी, गांव के कई लोग मछली खाने के लिए तरस रहे हैं, पर उस राक्षस मछली की वजह से कोई भी नदी किनारे जाने की हिम्मत नहीं कर रहा। क्यों ना हम इस मौके का फायदा उठाए।
बालू, मैं समझी नहीं।
अरे मेरी भोली दीदी, गांव के सभी लोग मछली खाने के लिए तरस रहे हैं, है ना? पर कोई भी नदी के पास इसलिए नहीं जा रहा क्योंकि वहाँ पर राक्षस मछली है। तो क्यों ना हम दोनों हिम्मत कर नदी के पास जाएं और मछलियाँ पकड़कर गांव में बेचें।
कीर्ति ने शुरुआत में इस बात के लिए नकार दिया, पर बालू के मनाने पर वो मान गई। वे दोनों गांव भर में घूमकर जिन्हें भी मछली चाहिए थी उनसे एडवांस में पैसे ले लिए और मछली पकड़ने नदी पर चले गए। पर जैसे ही कीर्ति और बालू ने मछली पकड़ने के लिए जाल बिछाया, राक्षस मछली उन दोनों की ओर आने लगी। कीर्ति ये देख बहुत घबराई। मैंने तुझसे कहा था कि नहीं चलेंगे, पर तूने मेरी बात नहीं मानी। अब देखो कितने बुरे फंसे।
बालू, मुझे बहुत डर लग रहा है।
तुम देखती रहो।
बालू ने नाव से पानी में छलांग लगाई और तेजी से तैरते हुए उस राक्षस मछली के पास गया। वो झट से उसके ऊपर चढ़ गया और अपने हाथ में रही छुरी से उसने उस मछली पर वार किया। बालू और कीर्ति ने उस राक्षस मछली को अपनी नाव से बांधा और उसे तैराते हुए किनारे ले गए। कीर्ति और बालू ने जड़ी बूटी का लेप लगाया, जिससे राक्षस मछली का दर्द थोड़ा कम हुआ। जब उस राक्षस मछली को इस बात की पुष्टि हुई कि ये दोनों उसे हानि नहीं पहुंचाएंगे, मछली ने उन दोनों से दोस्ती करनी चाहिए। उस दिन से बालू और कीर्ति के अलावा उस नदी में जो भी आता, राक्षस मछली उन्हें डराकर भगा दिया करती। बालू और कीर्ति का मछलियों का व्यापार बहुत अच्छे से चलने लगा।